आप सभी साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, उन लाखों युवाओं के लिए एक अच्छी खबर है जो एक शिक्षक के तौर पे अपना कैरियर बनाना चाहते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें कि जो टेट की परीक्षा होती थी, यानी कि टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट जो होता था, उसकी वैलिडिटी सात साल की होती थी। अब उसे ताउम्र यानी कि आजीवन वैलिडिटी, लाइफ टाइम वैलिडिटी इसकी कर दी गई है। चलिए दोस्तों, इस संदर्भ में क्या है समाचार, इसे देख लेते हैं। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने बड़ा फैसला करते हुए शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी योग्यता प्रमाण पत्र की वैधता अवधि को सात वर्ष से बढ़ाकर आजीवन कर दी है। इतना ही नहीं, केंद्र सरकार के निर्देशों के अनुसार यह फैसला तत्काल लागू किया जा रहा है। साथ ही केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के बयान के अनुसार यह फैसला 10 साल पहले की तारीख 1 जनवरी 2011 से लागू किया गया है। यानी इन सालों में जिनके भी प्रमाण पत्रों की अवधि पूरी हो चुकी है, वे भी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं के लिए पात्र होंगे। उन्हें बार-बार परीक्षा में भाग लेने की आवश्यकता नहीं रहेगी। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने कहा कि संबंधित राज्य, केंद्र शासित प्रदेश उन उम्मीदवारों के नए टीईटी प्रमाण पत्र जारी करने जारी करने के लिए आवश्यक कार्रवाई करेंगे जिनकी सात वर्ष की अवधि पहले ही समाप्त हो चुकी है। तो दोस्तों, जिनकी सात वर्ष की अवधि पहले समाप्त हो चुकी है, उनकी भी वैलिडिटी की बात यहाँ की जा रही है कि उनकी दूसरी सर्टिफिकेट यहाँ जारी की जाए। इसकी घोषणा करते हुए केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने कहा कि केंद्र सरकार के इस बड़े कदम से शैक्षणिक क्षेत्र में नौकरी करने के इच्छुक उम्मीदवारों को लाभ मिलेगा। यह एक सुधारवादी कदम है, इससे बेरोजगारी में भी कमी आएगी। तो दोस्तों, इस न्यूज को देखने से ये तो स्पष्ट हो चुका है कि सात से बढ़ा के वैलिडिटी लाइफ टाइम कर दी गई है, लेकिन ये महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं दोस्तों, देखिए यहाँ से। साथ ही केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के बयान के अनुसार यह फैसला 10 साल पहले की तारीख 1 जनवरी 2011 से लागू किया गया, यानी कि इन सालों में जिनके भी प्रमाण पत्रों की अवधि पूरी हो चुकी है, वे भी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं के लिए पात्र होंगे। उन्हें बार-बार परीक्षा में भाग लेने की आवश्यकता नहीं रहेगी। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने कहा कि संबंधित राज्य, केंद्र शासित प्रदेश उन उम्मीदवारों को नए टीईटी प्रमाण पत्र जारी करने, तो यहाँ पे दोस्तों ध्यान दीजिएगा, नए टीईटी प्रमाण पत्र जारी करने की बात की जा रही है, जारी करने के लिए आवश्यक कार्रवाई करेंगे जिनकी सात वर्ष की अवधि पहले ही समाप्त हो चुकी है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है दोस्तों, जिनकी सात वर्ष की अवधि इन दौरान समाप्त हो चुकी है उनको नए सर्टिफिकेट देने की बात हो। तो दोस्तों, इन पंक्तियों से यही स्पष्ट हो रहा है कि जिनकी वैलिडिटी सात साल की समाप्त हो चुकी है उनको भी इसमें राहत मिलने वाली है, उन्हें नया सर्टिफिकेट जारी किया जाएगा। तो दोस्तों, कैसा लगा ये वीडियो? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।